नमस्कार किसान भाइयों, आप सबका स्वागत है एक और नए वीडियो में। पिछली वीडियो में हमने जिक्र किया था टॉप सात ऐसे कीटनाशक जिनके उपयोग से हम गुलाबी सुंडी को नियंत्रित कर सकते हैं। और आज की वीडियो में हम बात करेंगे कुछ ऐसे कीटनाशक जो कि पर्टिकुलर गुलाबी सुंडी को नियंत्रित करने के लिए ही बने हैं। तो सबसे पहले तो सभी किसान भाइयों के मन में ये सवाल हो रखा है भी आज के टाइम में मार्केट में बहुत सारे टेक्निकल मिल रहे हैं, जैसे कि इमामेक्टिन है, प्रोफेनोफोस है, साइपरमेथ्रिन है, लेमडा है, ईथियोन है। तो सभी किसान भाई इस कन्फ्यूज़न में हैं कि कौन सी दवाई का हम स्प्रे हमारी फसल के अंदर करें ताकि हमें बेटर रिजल्ट मिल सके और खर्च भी कम हो और जिस स्प्रे का उपयोग हम कर रहे हैं उसका रिजल्ट हमें लंबे टाइम तक मिले, यानी कि हमारी फसल के अंदर उसका प्रभाव लंबे समय तक रहे। चाहे कौन सा भी स्प्रे हो किसान भाइयों, उसके इस्तेमाल करने से पहले हमें इस बात का विशेष ध्यान रखना है कि हमारी फसल के अंदर इनका उपयोग फ्लोरिंग स्टेज पे ही करना ज़्यादा बेटर रहता है। जैसे कि आप ये फसल देख सकते हैं, इसके अंदर अभी फ्लोरिंग टिंडे भी बन रहे हैं, इसके साथ साथ फ्लावर्स भी हैं। इस एरिया के अंदर गुलाबी सुंडी का अटैक इतना ज़्यादा हो चुका है किसान भाइयों की हल्के कीटनाशक जो हैं वो अपना परिणाम नहीं दे पा रहे हैं। इसलिए अब किसानों को अच्छे कीटनाशक जो कि बेहतर परिणाम दे सकें, इनकी आवश्यकता किसान भाइयों को है। किसान भाइयों, सबसे पहली बात तो ये आती है कि कीटनाशक चाहे जितना महंगा हो चाहे जितना सस्ता हो, वो कीटनाशक काम तभी करेगा जब हम उसका समय पर छिड़काव करेंगे। अगर हमारी फसल के अंदर गुलाबी सुंडी का अटैक हो गया और गुलाबी सुंडी टिंडे के अंदर घुस गई है तो उसको नियंत्रित करना बहुत ही मुश्किल हो जाता है किसान भाइयों। इसलिए हमें कोशिश यह रखनी है कि जब हमारी फसल के अंदर फ्लोरिंग स्टेज आ रखी हो उस समय हमें अच्छे कीटनाशक का छिड़काव करना है, जो कि हमें कम से कम 10-15 दिन तक रिजल्ट दे सके, ताकि जिन फूलों पे हमने स्प्रे किया है उन फूलों से बॉल्स का निर्माण हो जाए। किसान भाइयों, किसी भी कीटनाशक का छिड़काव करने से पहले हमें इस बात का विशेष ध्यान रखना है कि हमारी फसल के अंदर सिंचाई होनी चाहिए, यानी कि हमारी फसल के अंदर आवश्यक नमी होनी चाहिए, ताकि हमारी फसल के अंदर स्प्रे करने के बाद फूल झड़ने की समस्या न आए। तो अब बात करते हैं किसान भाइयों उन कीटनाशक की जिनके बारे में मैं आपको आज बताने वाला हूँ। इसके अंदर सबसे पहला कीटनाशक आता है डेलीगेट, जिसके अंदर Spinotaram11.7%, इसकी हमें 180 एम एल मात्रा प्रति एकड़ के हिसाब से 150 लीटर पानी के अंदर घोल बनाकर छिड़काव करनी है। और यह कीटनाशक सबसे बेस्ट कीटनाशक वर्तमान समय में हम कह सकते हैं, जो कि गुलाबी सुंडी को ख़त्म करने की क्षमता रखता है।
और इसका छिड़काव हमें तभी करना है जब हमारी फसल के अंदर सिंचाई की हुई हो या हम अगले दिन या दो दिन में सिंचाई कर सकें। नंबर दो पर अगर अपने बात करें तो नंबर दो पर जो कीटनाशक है हमारी लिस्ट के अंदर वो है डेनिटोल। और इस दवाई के अंदर हमारा जो टेक्निकल आता है वो आता है फेनप्रोपैथ्रिन दस प्रतिशत ई। अब बात करें इसकी डोज की तो इसकी डोज हमें 300 सौ एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से उपयोग करनी है किसान भाइयों। और स्प्रे करते समय हमें इस बात का ध्यान रखना है कि हमारी फसल के अंदर जिस कीटनाशक का हम स्प्रे कर रहे हैं उसका हमारी फसल के अंदर बराबर छिड़काव होना चाहिए, कोई भी पौधा बचना नहीं चाहिए। यह कीटनाशक किसान भाइयों गुलाबी सुंडी को तीनों अवस्था यानी कि उसकी अंडा अवस्था है, उसकी लार्वा अवस्था है और उसकी जो एडल्ट है, तितली है, उसको ख़त्म करता है। और इसका रिजल्ट हमारी फसल के अंदर लंबे समय तक रहता है, यानी कि एक बार हमें स्प्रे करने के बाद कम से कम 10 दिन तक इसका रिजल्ट हमारी फसल के अंदर रहेगा और 10 दिन के बाद हमें फिर से कोई अच्छे कीटनाशक का स्प्रे करने की आवश्यकता होगी। नंबर तीन पर अब बात करें तो नंबर तीन पर आता है सिजेंटा कंपनी का एम्पलीगो। किसान भाइयों, इसके अंदर टेक्निकल कोरोजन प्लस लेमडा है, यानी कि जो टेक्निकल कोरोजन दवाई के अंदर आता है वही टेक्निकल इसके अंदर है। और यह कीटनाशक भी गुलाबी सुंडी को अच्छे से नियंत्रित करता है। इन तीनों में से किसी भी कीटनाशक का उपयोग करके हम हमारी फसल को गुलाबी सुंडी के अटैक से बचा सकते हैं और इनका कपास की फसल के अंदर लंबा और अच्छा रिजल्ट है किसान भाइयों। ये तीनों ही कीटनाशक किसान भाइयों ब्रॉड स्पेक्ट्रम इंसेक्टिसाइड हैं, जो कि एक से अधिक कीटनाशकों के ऊपर प्रभावी रहते हैं, यानी कि ये aphid, jassid, thrips, whitefly और जो अपना मेन टारगेट है पिंक बॉलवॉर्म, उसके ऊपर भी प्रभावी रहते हैं। इस प्रकार आप इन तीनों कीटनाशकों में से किसी भी एक अच्छे कीटनाशक का छिड़काव करके अपनी फसल को गुलाबी सुंडी के अटैक से बचा सकते हैं। आशा करता हूँ आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी हो तो ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों के साथ शेयर करें और Sukham Kisan यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।